अब हम बात कर लेते हैं कुछ सवालों की जो मेरे यूट्यूब के दर्शकों ने मुझसे पूछे थे और मैं उन सभी को इसमें इंक्लूड करने वाला हूँ। तो सबसे पहले फ़ोन, सबसे पहले सवाल की बात करूँ, कुछ लोगों ने पूछा था कि एम आई फोर आई लें, K3 Note लें या ज़ेनफोन 2 लें। तो मैं बता दूं कि ज़ेनफोन 2 और एम आई फोर आई दोनों एक ही रेंज में है, लगभग तेरह हज़ार में मिलते हैं, सबसे जो लोएस्ट मॉडल है दोनों का, और ये जो है वो तेरह हज़ार में मिलता है। इसकी कमियां आप देख लीजिए, मैं आपको बता चुका हूं कि इसकी प्रॉस एंड कॉन्स क्या है। अगर आप नहीं देख पाए तो इस यूट्यूब के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक ले लीजिए और देख लीजिए। तीन हज़ार का डिफरेंस है। एम आई फोर आई में आपको जो कैमरा मिलता है काफ़ी अच्छी कैमरे की क्वालिटी है। अगर आप ये वीडियो अभी देख रहे हैं तो ये एम आई फोर आई के फुल एच डी कैमरा से ही बन रही है एच डी आर मोड में, तो वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसकी इतनी अच्छी नहीं है, हालांकि सेम कैमरा फीचर है तेरह मेगापिक्सल का, लेकिन फिर भी काफ़ी डिफरेंस है। ज़ेनफोन 2 के कैमरा में इनिशियली कुछ प्रॉब्लम्स थी जो बाद में उन्होंने अपडेट के बाद फिक्स कर दी हैं, तो कैमरा काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो नॉर्मल मोड है कैमरा का वो बहुत ही बेकार है ज़ेनफोन 2 का। आपको कुछ एक्स्ट्रा मोड ही यूज़ करने पड़ेंगे। अगर आपको थोड़ी डी एस एल आर सेटिंग के बारे में नहीं पता है तो मुश्किल हो जाएगी आपको ज़ेनफोन 2 यूज़ करने के लिए। तो इन तीनों को देखते हुए सारी चीज़ों को कंक्लूड करते हुए मैं बोलूँगा कि आप एम आई फोर आई ले लीजिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, और डार्क ग्रे वर्जन लीजिए जो कि काफ़ी प्रीमियम लगता है, वाइट वाला मत लीजिएगा। और अगर एम आई फोर आई की हीटिंग की बात करूँ, आपने सुना हो कि बहुत हीट करता है, तो वो जो हीटिंग का इशू था वो फिक्स हो गया है। जब M I four I white आया था तो काफ़ी हीटिंग का प्रॉब्लम था और काफ़ी टेक रिव्यूअर्स ने शाओमी को, एम आई को गालियाँ निकाली थी कि क्या कचरा डब्बा क्रैप घटिया मतलब क्वालिटी के फ़ोन आए थे। लेकिन जो मेरे पास में है, हमें इसे यूज़ करते हुए लगभग बीस दिन हो गए हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, कोई हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं है। मैंने काफ़ी गेम टेस्ट किए हैं, आप देख सकते हैं मेरे एम आई फोर आई के गेमिंग रिव्यू जाके मेरे चैनल पे, कोई हीटिंग का इशू नहीं है। तो मेरी तरफ से एम आई फोर आई आप आंख बंद करके ले सकते हैं। दूसरा सवाल था ऑन स्क्रीन टाइम के लिए कि इस फ़ोन में कितना ऑन स्क्रीन टाइम मिलता है। मैं आपको दिखा चुका हूँ कि इसमें जो ऑन स्क्रीन टाइम मिलता है वो लगभग तीन घंटे का ही मिलता है हमें। इससे ज़्यादा की उम्मीद मैं करता नहीं और ना मैं कर आपको आपको गलत राय देना चाहता हूँ। ये देख सकते हैं आप, हमने 85% बैटरी यूज़ की थी जिसमें हमें सिर्फ दो घंटे चालीस मिनट का ऑन स्क्रीन टाइम मिला था। <clears throat> मुझे लगता है बाकी जितने भी सवाल थे मैं सबको अपने डिटेल रिव्यू में इंक्लूड कर चुका हूँ और मैं सबको जवाब भी दे चुका हूँ। और लेकिन एक बार एक क्वेश्चन और था जो कि मैंने पूछा था कि नॉर्मल यूजेस में अगर हम गेमिंग नहीं खेलते हैं, सिर्फ इंटरनेट ब्राउजिंग करते हैं, तो मैं बता दूं कि अगर ये फ़ोन गेमिंग में थर्टी नाइन फोर्टी जाता है तो नॉर्मल यूजेस में ये थर्टी फाइव थर्टी फोर क्रॉस नहीं करेगा। अगर आपका नॉर्मल टेम्परेचर थर्टी थर्टी टू डिग्रीज है, अगर आपका तो नॉर्मल टेम्परेचर थर्टी सिक्स से थर्टी सेवन डिग्रीज है तो भी ये उतना ही रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि जो बाहर का टेम्परेचर होता है उससे एक या दो परसेंट एक या दो डिग्रीज इसका टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो अगर मैं आपको अभी की बात बताऊं तो अभी का जो टेम्परेचर है बाहर थर्टी डिग्रीज है और जो इसका टेम्परेचर है फ़ोन का वो इतना नहीं है, फ़ोन का टेम्परेचर जो है वो थर्टी फोर के लगभग ही है, आप देख सकते हैं।
ये देखिए थर्टी डिग्री सी टेम्परेचर है इसका। तो नॉर्मल यूजेस में ये इतना हाई नहीं जाएगा, क्योंकि गेमिंग में नहीं गया तो हाई में भी नहीं जाएगा ये, ठीक है? क्योंकि इसमें जो मीडिया टेक के प्रोसेसर यूज़ करते हैं वो उनकी चिप होती है वो काफ़ी ऑप्टिमाइज होती है, उनका टेम्परेचर इतना हाई नहीं जाता है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के जो भी आते हैं उनमें हीटिंग की प्रॉब्लम रहती है। अगर मैं एम आई फोर की बात करूँ अभी तो एम आई फोर तो बहुत ही बुरी तरीके से हीट होता है। तो अगर कोई दर्शक एम आई फोर लेने की सोच रहा है ये रिव्यू देख के, एम आई फोर आई देख के, तो उनको बोलूँगा एम आई फोर मत लो। एम आई फोर कहाँ गया मेरा, मैं दिखाता हूँ अभी आपको। ये देखिए, ये हमारा एम आई फोर है। मैं आपको बता दूँ कि इसमें किस तरह से हीटिंग की प्रॉब्लम रहती है। कहाँ गया, ये देखिए, ये हम एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे छः मंडे को, छः जुलाई को। तो आप देखिए जो इसका टेम्परेचर था 47.2 डिग्री पहुंच गया था वीडियो रिकॉर्डिंग में, और इसके भी ऊपर गया था, ये मैं आपको दिखाता हूँ अभी। एक और हमने इसमें स्क्रीन लिया था, ये देखिए इसमें 50 के पास पहुंच गया था। तो एम आई फोर को आप इग्नोर कीजिए। एम आई फोर की कीमत भले ही पंद्रह हज़ार हो गई है, लेकिन इसका जो प्रोसेसर है वो इतना अच्छा नहीं, क्योंकि अब जैसे हम, अगर मैं इसकी 10 से 15 मिनट की वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ तो ये पूरी जो स्टील की प्लेट है ये इतनी गर्म होती है कि आप इसको पाँच सेकंड से ज़्यादा के लिए पकड़ नहीं सकते हैं। यहाँ से तो गर्म होता ही है, लेकिन यहाँ से पूरी स्टील की बॉडी, ये पूरी स्टील की बॉडी है, यहाँ पे 50 डिग्रीज रहता है, यहाँ पे हल्का हल्का धीरे धीरे करते हैं, अब यहाँ तक कितना गर्म हो जाता है। तो एम आई फोर अगर आप कोई सोच रहा है लेने की, और अगर कोई वीडियो रिकॉर्डिंग करता है तो आप मत लेना उसको, ये फ़ोन वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए सही नहीं है। बाकी आप नॉर्मल यूज़ जो भी करना चाहें कर सकते हैं। आप देख सकते हैं नौ घंटे का इसमें हमें टॉक टाइम वगैरह मिलता है। चलिए हम बात करते हैं K3 Note की। अब एम आई फोर बीच में कहाँ से आ गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे सभी वीडियोस पसंद आए होंगे, आप देख भी रहे होंगे, लाइक भी कर रहे होंगे और शेयर भी कर रहे होंगे। मैंने इन फ़ोन के लगभग के रिलेटेड में या इस फ़ोन के लिए जितने भी सवाल मुझे मिले थे मैं सभी का जवाब दे चुका हूँ। अगर आपका अभी भी कोई सवाल रह गया हो तो ज़रूर से इस वीडियो के यूट्यूब कमेंट्स में जाके आप डाल सकते हैं, मैं उसको दूर करने की कोशिश करूँगा। और एक बात और, आप जितना जल्दी मुझसे सवाल पूछेंगे मैं उतना जल्दी आपको बता सकूँगा, क्योंकि ये जो फ़ोन है मैं पर्सनली अपने पास नहीं रखना चाहता हूँ ड्यू टू हाई सार वैल्यूज़, और इतना भी इसमें कुछ खास नहीं है। इसका हम डिटेल्ड एक कैमरा रिव्यू भी करेंगे आने वाले कुछ दिनों में। हम एम आई फोर फोर आई का डिटेल्ड रिव्यू करेंगे, तो इस फ़ोन से उसका वीडियो बनाएंगे फुल एच डी में और परफॉर्मेंस चेक करेंगे कि किस तरह से परफॉर्म करता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने सभी दर्शकों के सभी सवालों के जवाब दे दिए होंगे। अगर किसी दर्शक का सवाल रह गया है तो प्लीज़ माफ़ी मा, माफ़ी दीजिएगा मुझे, और एक बार फिर से आप अपना कमेंट डाल दीजिए, मैं उसको जल्द से जल्द आपको उत्तर करने की, यानी कि आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा। Sharmaji को प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि Sharmaji ने पैंतालीस हज़ार व्यू क्रॉस कर लिए हैं अपने यूट्यूब चैनल में और लगभग साढ़े चार सौ के लगभग सब्सक्राइबर भी जुड़ रहे हैं। रोज़ मुझसे कम से कम दस से पंद्रह सब्सक्राइबर नए जुड़ रहे हैं। तो आपका प्यार मुझे मिल रहा है, अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए और वीडियो को लाइक करने के साथ प्लीज़ आप वीडियो को शेयर भी कीजिए, क्योंकि जब तक आप वीडियो को शेयर नहीं करेंगे वो वीडियो आगे नहीं जाएगा। लाइक करना अच्छी बात है मेरे चैनल के लिए, लेकिन शेयर करना बहुत ज़्यादा अच्छी बात होगी। तो प्लीज़ ये एक हम्बल रिक्वेस्ट है मेरे लिए, मेरी मेरी तरफ से आपके लिए कि प्लीज़ मेरे वीडियोस को ज़रूर से शेयर कीजिए, क्योंकि जब तक आप वीडियोस को शेयर नहीं करेंगे मेरा चैनल और बढ़ेगा नहीं आगे और मुझे मोटिवेशन थोड़ा सा कम लगेगा। और इसी Note के साथ मैं वीडियो ख़त्म करना चाहता हूँ। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप बने रहिए Sharmaji के साथ और नए नए गैजेट्स के रिव्यू देखने के लिए डिटेल में, जिस तरह से Sharmaji का स्टाइल है। धन्यवाद आपका बहुत बहुत। जुड़े रहिए आप Sharmaji के साथ।